एक्षिली मेरे करोडों रुपए कमाने के पीछे किसी कभी हाथ नहीं है सिर्फ मैं हूँ हाड़ वक तो मैंने कभी नहीं किया मेरा दिमाग नॉलिज बस यही काम आए कि मैंने इतना पैसा कमाया मैंने बहुत बेज़ती सही बहुत मुश्किल है बसकर यह कब से खड़ा है कोट लेने के लिए कोट दे इसका विचारी की रोने वाली शकल हो गई है मैं देने वाला ता एक गंड़े में देने वाले थे तीन दिन हो गए फोन भी न उठा रहे हो ड़ी नहीं मैं देने जा रहा था कि वह आ गए है यह यह घर पे इंटर्व्य के नाटक बंद कर सीटी सेंटर मॉल जाकर टोकन देने वाली जॉब का इंटर्विव दे मैं असे चोड़े काम नहीं करूगा बास एक बड़ी मसली फस जाए फिर बन जाओंगा करोड़पती यही मेरा टार्गेट है इतना मारूंगा कि टुटी हड़ियां जोड़ने होस् सुबर्स्टार अमिताब बच्चन वह कॉन सी जॉब देंगे तुझे मैं कॉन बनेगा करोड़पती में पार्टिसिपेट करूँगा हर हॉट सीट पर पैटकर शांध यांजर दूगा और टेशन में कमाऊंगा एक करोड़ देखले ना हम हमारे स्टेट का गवर्नर कॉन ह कोई ना कोई तो हो गई कुछ नहीं आता के बीसी में जाएगा अरे थोड़ा बहुत तो दिमाग में जोड़ा आप क्या किया तुने वो तुझे क्यू डाट रहे थे भावी इतिहास गवा है महापुरुषों ने हमेशा बड़ों की डाट खाई है पर आखिर में जीत किसक हैं इसा प्यांती शुक्त कदेत nine क biggest अ जैसे मेरे पस पैसे में पक्क़ होटा दूँग क्या वाई किया बैं पैसे लेने के लिए तो बड़ा हीरो बन जाए था एक अबड़ा हीरो बनने कि आ किडिनी बेच के पैसे वसोल करूंगा बाई मैं हाँ जोड़ता हूँ थोड़े नौरुख जाओ मैं पका पैसे दे दूगा प्लीज प्लीज भाई ऑभे रोचू जा टेगा पैसे एंग प्लीज यह चोट कैसे लगी पीकर लोडग गया था क्या है अब नहीं याद उनने मार अगर खेज़ अगर पैसे नहीं किया और किसे रहूंगा में एडिया तो अच्छा आई अच्छा है क्या है एक लाग के टेना नो लाग बचेंगे उसे आपने अपने पास लेना होगे प्रड्लम शाल किडनी बेच कर 10 लाख रुपे मिलेगी उसके पैसे उसको दे दू बाकी मैं रख लूँ और क्या एक क्रामकर भाड में जातू दोस्त के नाम पे कलंग है तू तू टेंशन मत ले और ना मुझे दे जल्दी अम लोग एक करोड कमाने वाले हैं आजा चल देखते हैं कि कौन बनेगा करोड पुती में जाने का प्रोसेस का है अब एंट्री की प्रोसेजर पता नहीं है और एक करोड रुपे जितने की बात कर रहा है इतने कॉन्फिडंस है किसी की नजर ना लगे अब ये क्या है ओपन चैलेंज सावित करोग की भूत है या नही अगर सावित कर दिया तो मिलेंगे पांच करोड रुपए कुछ लोग मानते हैं कि भगवान और भूत दोनों होते हैं और कुछ का मानना है कि ये ब्रह्म है ये बहस सौ सालों से चलिया रही है इस सवाल का जवाब ढूडने के लिए बहुत ही बड़े प्रोफेसर श्री के साम गोशित किया गया है अगर आपके पास सवाल का जवाब है तो संपर करें इस एड्रस पर केल नारायन जुबली हिल्स मिल गया पांच करोड जीतने का रास्ता चल मेरे साथ कहाँ तो मैंने फोन किया था इंटरनेट पर पढ़ा था कि आप उसे पांच करोड देंगे जो साबित करेगा कि भूत है सर एक बात पूछू ये साबित होने से आपको क्या मिलेगा आपका क्या फायदा आप पैसे क्यों दे रहे हो सर ये बात पूछनी थी दरसल जबसे मैंने प सुपर पावर्स होती हैं या नहीं साइन्टिफिकली ये बात साबित करने के लिए इमाले पर बहुत सारे रिशी मुनियों ने तपस्या की ताशी के संत और गुफाओं में अघोरीज ने की बलकि मैंने भी बहुत सारे भूत पर देखे पर कोई फायदा नहीं हुआ कोई स कि भूत होते हैं या नहीं और मुझे चैलेंज करता है कि मैं ये जवाब नहीं दे सकता तो मैंने एक फैसला किया अमेरिका की रेंडी संसा की तरहा भारत में भी एक ऐसी ही संसा की स्थापना की जाई इसलिए मैंने यहां साइन्स वर्सेस घोस्ट की स्थापना की और होते हैं मैंने कई बार देखे हैं मैं आपको सुबूत ला कर दूँगा बहुत से लोगों ने ऐसा कहा पर जानते हूं वो सिर्फ ग्राफिक्स लाए यह देखो रैक्स में धेर लगा हुआ है अच्छा सर आप पांच करोर रुपए कैसे देंगे चेक में या कैश में ट्रांस मजाग के होड़ाएंगे अच्छा मैं कैसे भी करके भूत को पकड़ लूँगा भूत खुच चल के आएगा अमा वस्या की रात को बारा बजे पादा हुआ था मैं मुझे भूत पक्का देखेंगे लेकिन प्लान किया है बेतिरा क्यामरा लेकर कबरिस्तान जाएंगे बड भूत मालिया की मॉडल्स है ना बड़ा आया जो पैसे मेलेंगे उसमें से 10 लाग दूआ अपना उधार चुकाने के बाद बागी पैसे उधार पर देदे ना पता नहीं ऐसा हो पाया गया नहीं पर सोचके मजा आ रहा है के अंसेंसर्ट वीडियो देखने का घर पे मजा ल बोला ना नहीं एक लाग दूँगा बस अरे नहीं यार यह तो गलत बात है तो सुन साथ चलेगा तब पैसे में हिस्सा मिलेगा नहीं तो जा उसी अदब के पास चट्नी बनाएगा तेरी कहसा दोस्ते यह किसमती खाब है मेरी प्रैक्टिस करती रहों बिटा ठीक है तो चलो करो करो ना प्रैक्टिस करो क्या हुआ पिटा क्या हुआ पिटा क्या हुआ मधू को बुलाओ इससे तो लिखना नहीं आता फिर यह किसने लिखा आज का हमारे ये शो समाज में व्यापत अंदविश्वास के उपर है प्रजा चतन्य वर्दी एक ऐसी संस्था है जो लोगों के अंदविश्वासों को दूर करती है और उनमें जागरुप तलाती है जिन्होंने संस्था को खड़ा किया है वो है मिस्टर राजा रिड्डी साहब नमस्ते सर मेरे शो में आपका स्वागत है नमस्ते मैंने सुनाया कि प्रजा चतन्य वर्दी के लिए आपने अपनी जॉब छोड़ दी अंद विश्वास को दूर करने के लिए आपने अपने व्यक्तिवकत जीवन को भी दाओं पर लगा दिया इन सब के लिए आपको प्रेणा कहां से मिली मैं एक गाओं में पैदा हुआ मेरी बड़ी बेहन को बचपन में साइकलोजिकल प्रॉब्लम हो गई थी उन दिनों मेरे पैरेंट्स को साइकलोजिकल प्रॉब्लम के बारे में पता नहीं था उन्हें लगा उसके अंदर भूत है और वो उसे एक तांतरिक के पास ले गए तांतरिक ने भूत भगाने के चक्कर में छड़ी से मार मार कर उसे बहुत दर्थ पहुँचाया मेरी पहन बहुत रोती थी कुछ तिनों बाद उसने सुईसाइट कर लिया और वो मर गई मैं बहुत दुखी हुआ उसकी मौत से मुझे बहुत कहरा सद्मा लगा जहां तक इन अंदविश्वासों का सवाल है यह ज्यादातर गाव और अनपड़ लोगों के बीच में होता है ना सर नहीं ऐसी बात नहीं है यही तो हमारा ब्रम है दो रुपए के निम्मू पर कुमकुम लगा कर दो हजार में बेचते हैं यह तांतरिक और खरीदते हैं सौफटवेर एंजिनियर्स अंकल इंटर्व्यू कमाल है हाई बेटा हाई डाड़ी हाई जिन खत्म नहीं होगा तुमारा तभी तो इसका नाम जीमर है इस बार बॉड़ी बिल्डिंग में स्टेट चैंपेंशिप जीतूंगा परिया पहले ही तीन बार फेल हो चुका है इस बार दिखा दूँगा ब्रो लो आ गई तुमारे माँ कुछ लोग कहते हैं कि उनके घर में भूत है और उसके चकर में उनका तरफ के उपाय भी करते रहते है मैंने प्रार्थना की है आपके घुटने का दर्द चला जाए आरती लीजिए अरे घुटनों का दर्द तो धीरे धीरे दवाईया लेने से दूर होगा बला ये पूजा पाट से कोई दर्द जा सकता है कब समझोगी तुम ये बात आपके घुटनों के दर्द के लिए मैंने भगवान से मननत मांगी है समझते क्यों नहीं मैंने हजारों लोगों के अंदविश्वास को दूर किया है पर पिछले तीस सालों में तेरी मा के अंदविश्वास को दूर नहीं कर पाया मैं आरती मम्मी के लिए मेरे लिए तुम्हारे लिए हाँ घर की शैन्ती के लिए इस कबरिस्तान में हमारी कबरे ना खुच जाए ओए मैं हुना क्यों मेरी कबर पर मिक्टी डालने के लिए नाटंकी बंकर और चल एक बार और सोच ले यार डर के मारे जान निकली जाए अरे जीजा जी तुम यह कैसे यह गले में हैटफोन्स हाथ में कैमरा यह वायर इशार अरे नए फार्म आउस में क्यों नहीं आया तुम मैं बिजी था इसलिए नहीं आ पाया जी जाजी बिजी थे कौन सा काम कर रहे हो जो इतने बिजी हो अच्छा सुनो ताइम निकाल कर घर आओ कभी तुम्हारी बेहन याद कर रही थी ठीक है जीजा इसको भी साथ आना जी यह कब रिस्तान है थोड़ी हिम्मत रखेगा ना माल लक्ष्मी बरसेंगी तुछ पर लक्ष्मी माता का तो पता नहीं लेकिन लगता है भूत सरूर बरसेंगे यहां पर जयानुमान क्यानुदू सागर जय कपीसतियों लोग हुशागर बूत पिशाची निकटने नहीं आ भूत आराई थे रहा थे थिए अ दूशे टर्णा पर लटकते है अच्छा मुझे तो लगाथा कि पेड़ों पर लटकते हैं पूध भूत फ़्मता था और अब तुम्झे कपरिस्तान ने पपेडों के नीचे गुमारा था आई वो भूत राजा दिख भी जा सौ नारियल दूगा तुझे यह तो कोई पागल है देख यहां कोई भूत भूत नहीं है चल दूसरे कबरिस्तान में चलते हैं अरे ऐसे कितने कबरिस्तान में घुमाएगा तू अगर प्लॉट खरीदना है तो यहीं पर खरीद ले